पापा मैं आपकी बेटी हूँ कोई दान की चीज नहीं इसलिए मेरा कन्यादान मत करो यह सब्द किसी मामुली लड़की के नहीं है यह सब्द एक I.S. महीला अफसर के हैं जिसने पाखनवाद की गर्दर मरोड कर एक मिसाल कायम कर डाली बतादी की मध्यपरदेश की एक महीला I.S. अफसर और I.S. अधिकारी की साधी की चर्चा विशा बना हुआ है दरसल साल 2018 बैस की परिक्सा में ओल इंडिया 23 वी रैंक लाने वाली I.S. अफसर तपस्या परिहार ने रूड़िवादी परंपराव को तोड़ कर I.S. अधिकारी गर्विद गंगवार से साधी की तपस्या ने अपनी साधी में कन्यादान की रसम कराने से इंकार कर दिया हिंदू रीती रिवाजो मध्यपरदेश के नर्सिंगपुर जिले में जन्मी तपस्या परिहार ने कन्यादान जैसी रूड़िवादी परंपरा को तोड़ दिया उन्होंने अपनी साधी में पिता से कन्यादान नहीं कराया उनके इस कदम में परिवार वालों ने भी उनका पूरा साथ दिया अब उनकी साधी की चर्चा हर तरब से हो रही है बतादी की मध्य परदेश की एक महीला I.S. अफसर और I.F.S. अधिकारी की साधी की चर्चा का तोड़ कर I.F.S. अधिकारी गर्वित गंगवार से साधी की है तपस्या ने अपनी साधी में कन्यादान की रसम कराने से इनकार कर दिया है हिंदू रीती रिवाजो मध्य परदेश के नर्शिंग पूर जिले में जन्मी तपस्या परिहार ने कन्यादान जैसी रूडिवा परवित गंगवार से साधी परिहार ने पूरे रिती रिवाजों के साथ पंचमडी में साधी की है इस मौगे पर तपस्या ने कहा बच्पन से ही मेरे मन में समाज की इस पापा मैं दान की चीज नहीं हूँ आपकी बेटी हो कोई दान करने की चीज नहीं हूँ इसलिए आप मेरा कन्यादान नहीं करोगे कन्यादान ना कराने को लेकर IAS तपस्या ने कहा कि जब दो परिवार आपस मिलकर विवा करते हैं तो फिर बड़ा छोटा या उचा नीचा होना ठीक नहीं है क्यों किसी का दान किया जाए जब मैं साधी के लिए तैयार हूँ तो मैंने भी परिवार के लोगों से चर्चा कर कन्यादान की रसम को साधी से दूर रखा ओसो के भग तपस्या के पिता विश्वास परिहार कहते हैं कि बेटे और बेटी में कोई अंतर नहीं है बेटियों को दान करके उनके हक और संपत्ती से वन्चित नहीं किया जा सकता है विवा के बाद अन्य रसमों को लेकर तपस्या कहती है कि साधी के बाद पतनी को मंगा सुत्र पहनाना पढ़ता है मांग में सिंदूर भी भरनी पढ़ती है सिर्फ इसलिए क्योंकि पती की आयू बढ़े सरनेम भी बदलना पढ़ता है साधी के बाद सिर्फ एक व्यक्ती के लिए दूसरा ही त्याग करता रहे मुझे ये चीज सुरू से पसंद नहीं है ऐसी खबरों से महिला को मांसी गुलामी से आजादी की जलब दिखाई देती है लगता है वे दिन दूर नहीं है कि जब महिला रुडिवादी परंपराव से मुक्त हो सकेंगी पाखन वादी रिवाजों को ठेंगा दिखा कर एक नया युक्की सुर्वात केवल महिला ही कर सकती है इसलिए महिला को ऐसी मुहिम में बढ़ चड़ कर हिस्ता लेना चाहिए आपको ये खबर कैसी लगी? कमेंट्स बॉक्स में जरू लिखे आप देख रहे थे बहुजे नल चल फिर मिलेगे नई खबर के साथ धन्यवाद